हम है बाबा मूर्टि अनंदू बदा ये हम आपकी क्या साहिता कर सकते हैं स्थान ग्रेंड कीजी साहिता आप हमारी नहीं करेंगे अपितु हम तुम्हारी साहिता करेंगे क्योंकि हम है विजय नगर राज्य किराज गुरु दत्थ अचारे हमने निश्य किया है कि जिस स्थान से भगवान की मूर्ती प्रकट हुई है उसी स्थान पर एक भव्य मंदिर का निर्मान हो इस विशे में आपकी क्या राए हमें प्रथम आग्या लेनी पड़ेगी है आप से उपर भी कोई है हाँ गुरुवर जो सब के उपर है निली छत्री वाला परमपिता परबेश्वर हम उससे पूछते हैं सुनिये राजगुरु पत्थाचारी की भव्य मंदर निर्मान की इच्छा है क्या उसकी इच्छा पूर्ण होगी है किसी ना करें क्या कहा अति विलक्षन पूर्श है अर्म विद्वान है श्रेष्ट गुरु है आपने आग्या दे दी बनाई हो इश्वर ने आपको अग्या दे दी आप बव्य मंदर का निर्मान कर सकते हैं परन्तु उस मंदर का प्रवक परोईत आपको मुझे बनाना होगा इश्वर का यही संदेश है अनिथा हम तो रमता जोगी है आज इस स्थान पर कल दूसरे स्थान पर लेकिन इश्वर की चाहे हम एक जगा टिक कर उनकी सेवा करें यह तो अतियंति चतुर वास्तब में यहां भी हमारा ही लाभ है मंदर नर्मान के लिए दी जानी वाली राजकी अपूंजी का कुछ अंश ही हमें धनी बना देगा उचित है बाबा मूर्तियानंदों ऐसा ही होगा जय हो राजगुरु तता चारिकी अरे आप यह कैसे मते करें आप मुझे जूटा सिद्ध करने का प्रेतना करें जब पंडित रामा कृष्णा मेरे यहां पात्र ले जाने के लिए आयते तब वो गर्ब से था अब नहीं है इसका अरत यह है कि मेरे पात्र ने आपके यहां बच्चे दिये मुझे यह बच्चे चाहिए वरना वरना क्या अनेता क्या अनिता मैं क्या कर लेंगे अरे क्या हुआ क्यों सोर मचा रहे हो उठा लो उचे थे गुंट को मोहदे सहाइता कीजिए अरे पात्र नहीं अपनी चरण पादु का उठा लो और वैजर को बिला लो यह दिखे इन मोहदे को किसे विचित्रबाते कर रहे हैं केरेन का पात्र गर बंडी जी क्रिपया जाच ले श्वास चल रही है यानि दरा संभाल के ले जाएगा पिछली बार ले जाते हुए एक पडोसी ने असापधारी बरती तो क्रिपाण की टाम तूड़ गई थी बंडीत रामकृष्ण जी शार्दा देवी केवल पात्र लोटा रही है बच्च तो आप मेरे आहा से जो पात्र लेकर गए थे वो गरब से था आप ही नहीं है इसका अर्थ तो यही हुआ ना कि मेरे पात्र ने आपके घर में बच्चों को जनम दिया है आप अपने रसोई घर में जाच कीजिए इसके बच्चे वही होंगे अब श्य अब ही जाच करता देख कराता हूं ओ हलिलिलिली अलीलेलीलीली यह लीजिए ने बच्चेम आपके पातर के बच्चे इतने ही दिये है अरे, आपी क्या करें? ये तो हमारे का टोरी है, आपी ने क्यों दे रहे? शार्ता, ये हमारे बरतन नहीं है, ये तो इनके पात्र के बच्चे है, ले जाए हाँ, सब ले जाए हाँ धन्यवाद, पंडित रामकृष्ण जी धेनाली गाउ के पंडित रामकृष्णा का तो बहुत नाम सुनाता, परन्तु ये तो अत्यनता ही मूर्ख निकले मुझे मूर्ख समझने वाले, मेरा खेल तो यहां से आरंब होता है तुरुवर अब तक आए नहीं है आगए महराज, हम आगए, प्रणाम महराज, प्रणाम, प्रणाम गुरू आज हम आपको और समझ दर्वारियों को विजन अगर में हुए चमदकार से अबगत करवाना चाहते हैं प्रण्तों उससे पुर्व हम आपका परिचे बाबा, मृत्यू और मूर्ति आनंदू से करवाना चाहते हैं यह हैं बाबा, मूर्ति आनंदू हैं? कहा गए? हाँ, आगए, आगए यह हैं बाबा, मूर्ति आनंदू महराज जैसे आप अद्बूत, अद्बूत, अद्बूत कहते हैं यह बड़े अद्बूत हैं प्रणाम महराज प्रणाम बाबा महराज यह बड़े ही चमतकारी बाबा हैं हमारे जैसे इनका सीधा संबंध इश्वर से हैं महराज, बाबा मूर्ति आनंदु जहां भी तपस्यारत होते, वह इश्वर स्वयम्भू धर्ती से प्रकट हो जाते. ये तो विजयनगर राज्य का सभाग ये था, कि बाबा मूर्ति आनंदु के पग विजयनगर की पावन धर्ती पर पड़े और स्वयम्भू इश्वर प्रकट हो गए. असाद बहन भानुमति सत्य गह रही थी. महराज, धर्ती से उत्पन्न हुए स्वयम्भू इश्वर के दर्शन के लिए समस्त विजयनगर उमण पड़ा है. जी हां, महराज. महराज, हमने एक निरने लिया है. और उस निरने को कार्यानवित करने के लिए, हमें आपकी अनुमति की आवश्यक्ता है. यदि आपकी आज्या हो, तो बताएं. आज्या है, गरोवर बताएं. महराज, हमारी एक बीच्छा है. कि जिस स्थान पर ईश्वर प्रकट हुए है, उस स्थान पर एक भव्यमंदिर का निर्मान हो. महराज, मेरी विचार से हमें उस स्थान को एक बार अच्छी तरह से जांच लेना चाहिए. नई पनित रामगिष्टा, उसकी कोई आवश्यक्ता नहीं है. जी, महराज. दुरुवर, हम आपको अनुमती देते हैं, एक भव्यमंदिर बनाइए. और उसके लिए जितने धन के आवश्यक्ता हो, दुरुवर को वो धन पुदान किया जाए. धन्यवाज, महराज श्री कृष्ण देव राइकी, जै. महराज कृष्ण देव राइकी, जै. श्री कान्त, ईश्वर ने प्रकट होने के लिए तुम्हारे खेत को चुना है. कितने भाग्यवान हो तुम्हारे खेत पर एक भव्यमंदिर का निर्मान होगा. गुरुवर, ये मेरी पुर्खों की भूमी है. मैं वीजे नवेर की जन्ते ये भावनाओं का सम्मान करने होगे, वो चन देता हो, कि जहां से मूर्खी प्रकट वी है, मैं वहाँ छोटो से मंदिर बनवा दूगा. कृपया, आप मेरी समर्त भूमी बार भव्यमंदर का निर्मान पंद केजिए. मूर्ख मत बनो, शरीकांत. देखो, इस मंदिर का निर्मान हमारी देख रेख में होगा. कृपया, महाराज ने भी इस शुबकारे की अनुमती दे दी है. जिन्तिक मत हो, राज्य तुमारी भूमी की प्रति पूर्ति कर देगा. गुरुवर्ण, किसान के लिए भूमी मां के समान होती है. मेरी आप सब प्रार्षना है, मुझे मेरी मां से अलग मत कीजिए. श्री कान्त अपने विवेक का प्रयोग करो, और हाँ, महाराज की आज्या की अभहेलना नहीं हो सकती. अब इस भूमी पर एभव्या मंदिर का निर्मान होगा. अवश्क, जिन्ता मत करो, तुम्हें किसी दूसरे स्थान पर भूमी मिल जाएगी. अब काने गरों का है, कार्यारम करो. अब श्रीगर मुझे पंडित रामा कृष्णा के पास जाना होगा, अब वो ही मेरी साहत कर सकते हैं. शास्त्री जी, शास्त्री जी. प्रणाम रामकृष्णा जी, प्रणाम गुंडगु. शास्त्री जी तो घर पर उपस्तित है नहीं, कोई कारिया था? शास्त्री जी फिर से उपस्तित नहीं है, वो क्या है ना, कि एक बार उन्हें उस पात्र की आवश्रक्ता आनपड़ी है, फिर प्रदान कर दें? पंडित रामक्रिष्णा के बुद्धी मत्ता की व्यर्थी प्रशन सा करते हैं लोग, ये तो एक बार मुर्ग बनने के पस्चार उन्हा मुर्ग बनने आ गया है, पंडित रामक्रिष्णा जी, आपको पात्र चाहिए, आप अबश्य ले जाए, परन्तु इस बार में आपको कोई दूसरा पात्र दूंगा? व्या है ना, फूर में दिया गया पात्र में बच्चों के साथ समय बेड़ित कर रहा है, और अट्यंत प्रसंद है, मैं विगनुद पढ़नें मुर्ड चाहता है, उचित है, आप दूसरा पात्र दे दिजे, आप तत इक्षा कीजिए, मैं अभी आया? जी. ये लिजे, पंडित रामक्रिष्णाजी, दूसरा पात्र. ब्रामित मत हो येगा? वो क्या है ना? सभी पात्रों दिखने में एक जैसे ही होते हैं. आहा, आप सत्य ही कह रहे होंगे. आया, एकिल, समान की. ये भी गर्प से है. अच्छा! क्रिपिया ध्यान से ले जाएगा. यसे अश्चेरी की बात है नहीं? आपके घर के सभी पात्र गर्भ उपती है. सब इश्वर की क्रिपा है. बहुत अच्छा है. कल प्रातर आकर ये पात्र वापस ले जाएगा. अवश्य. संदेवाद. जी क्या क्या आपने उन्हें पात्र लेया है? क्या रसोई के सारे बर्दन शास्त्र जी के घर पहुचाने की इच्छा है क्या? अपितू, शास्त्री जी के उस अति चतुर साले को उसी की चतुराई द्वारा सबक सिखाने की इच्छा है. प्रश्न को उत्तर मिना? हाँ. हाँ. और आज भी इसी आंगन में सोईएगा. पंदित रामा कृष्णा जी. पंदित रामा कृष्णा जी. मेरी रक्षा की जी. क्या हो वह मोद है? वह मुझ से मेरी भूमी जीन रहे है. मेरी भूमी ही मेरे लिए सब कुछ. मगर राजे उस पर मंदिर निर्मान कर रहा है. ये तो वही किसान श्रीकान थे, जिनकी भूमी से स्वेंबू इश्वे प्रकट हुए थे. और मैं तो आज दर्शिन भी खरके आए. अनित रामा कृष्णा, उस भूमी को मेरे पुर्खों ने अपने रक्ट से सीचा है. मेरे और मेरी परिवाग की आजीवका उस भूमी से जुडिये है. मैं उसका त्याग नहीं कर सकता. मेरी सहाइत आजीए, पंदित रामा कृष्णा जी. महोदे, आप चिंतित ना हो. मैं इस विशय पर महराज से अवश्य बात करूँगा. और हर संभे प्रयास करूँगा कि इस समस्य का कोई ना कोई हल अवश्य निकले. दन्यवाद, पंदित रामा कृष्णा जी, दन्यवाद. प्रणाम, पंदित रामा कृष्णा जी. अरे, क्या हुआ रामा कृष्णा जी? आप इसना दुखी क्यों प्रतीत हो रहे हैं? मैं कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ. आप मुझे बताई ना हुआ क्या है? कैसे बता हूँ? आप भी सुनेंगे ना तो आप भी अती व्याकुल हो जाएंगे. व्याकुल हो जाएंगे? इसा क्या हुआ पंदित रामा कृष्णा जी? अनर्त हो गया? क्या कैसा अनर्त? कैसे बता हूँ? यह बताने से पूर्व मेरी जीवा कट क्यों नहीं जाती? पंडित रामा किष्णा जी, बताईए, मैं सुन रहा हूँ. बताईए तो सही. पूचाल, आजाएगा. आजा रहे, यह पूचाल, बताईए तो में! बताता हूँ, बताता हूँ, बताता हूँ. जो पात्र में आपके घर से लाया था ना, रिदे गत्ती रुपने के कारण उसकी... मृत्त्य हो गई. मेरे पात्र की मृत्त्य हो गई. अभी उसी की एंदिम क्रिया करके लोट रहा. मेरे पात्र की मृत्त्य हो गई. मेरे पात्र की मृत्त्य हो गई? उसकी रिदे गत्ती कैसे रुख सकती है? आप मुझे मुर्ग बना रहा है! अच्छा, अब मैं समझा, आप मेरा पात्र हडपना चाहते हैं, पर मैं ऐसा होने नहीं दूँगा, मुझे मेरा पात्र चाहिए, अभी के अभी, अभी चाहिए, अन्नत हो, अन्नत हो, क्या हो है गुण्ट को, छोर क्यों मचा रहे हो, जिया शरी, देखिए, पंडित रामा को देखिए, कहने को तो ये महराज के प्रमुक्ष सलाकार है, अश्टर दिगज है, परन्दू, कर्म, इतने ओच्छे, जी-जी-जी, बात क्या है, बताओगे भी, गल पंडित रामा कृष्णा हमारे यांसे पात्र मांग कर ले गए थे, अब मैं वापस ले जाने आया हू कहते है कि पात्र की रिदेगाज कर्म कर दिया, अब आप ही बताओगे जी-जाजी, पात्र की कभी जीवन मृत्यू हो सटी है, अ गुंटकु महोदे, जब पात्र के भच्चे जनम ले सकते हैं, तो रिदेगती रुकने से उनकी मृत्यू क्यों नहीं हो सटी, पंडित्राम अगर आपको पात्र के आवश्कता है तो रख लीजिए लेकिन ये बेसिर पैर की मिध्या बाते बत कीजिए मैं मिध्या बाते नहीं कर रहा हूँ शास्त्री जी मैं सत्ति कह रहा हूँ गुंटकु महोदे ने ये स्वैम सुईकार किया है कि पात्र के बच्चे होते हैं देखे हुआ यू कि एक दिवस पूर्व भी मैं आपके यहां से पात्र लेकर आया था गुंटकु महोदे ने स्वैम दिया था तब वो पात्र गर्व से था और हमारे घर पर ही उस पात्र ने बच्चे दिये क्यों घुंटकु महोदे सत्य कह रहा हूँ ना बश करण जो बोल रहे हैं इजा जी मैं तो मैं तो माजा कर रहा हूँ ता कि अपने गाउं से तो निश्काशित हुआ ही है अब यहाँ विजय नगर में आके मेरे नाम की मिट्टी पलिद कर रहा है पंडित रामा कृष्णा जी को ठगने के प्रयास में तुमने अपने मुर्खता का प्रमान दिया है कि दुष्ट कुझे ज्याद भी है पंडित रामा कृष्णा कौन है इनकी सूज बूज और यान की प्रशंसा पूरा विजय नगर करता है इन्हें वेद पुरान और उपनिशक का ज्यान है तो इन्हें मुर्ख मनाने चला था कंदे कुम होदे को उप्युक्त दंड मिल चुका है जीजाजी, मुझे शमा कर दीजे, जीजाजी, दुष्ट, शमा ही मांगनी है तो पंडित रामा कृष्णा से मागो, मग दो, मग दो, मग दो, मग दो, रामा कृष्णा जी, मुझे शमा कर दीजे, मुझे शमा कर दीजे, मुझे शमा कर दीजे, शमा किया, शमा किया, अब उ मैं, मैं, मैं वच्चन देता हूँ, मैं वच्चन देता हूँ, मैं कवेनिक. वुच्चे थे, वेदैं करो. चलो, खा. अधिर, तुन, चलो, चलो. पंडित रामक्रिष्णाजी, गोंट्टुकों की उरसे, मैं आपसर शम्मा मानता. अरे, नहीं नहीं, शात्री जी, इसकी कोई आवर्शकता नहीं, ट्रनाम्, ट्रनाम्. अच्छा सबख सिखाया पंडित रामकृष्ण जी आपने पंडित रामकृष्ण जी से चतुराय करने चला था पंडित रामकृष्ण की जै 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 पंडित रामक झाल